हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Tanu Classes में। जैसा कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, Purnea University ने कल एक नोटिस जारी की थी जिसमें दोस्तों आपको कहा था कि अगर आप लोग कॉलेज चेंज करेंगे तभी आपका नाम थर्ड मेरिट लिस्ट में आएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, छात्रों को वैसे महाविद्यालय के लिए सुधार करना आवश्यक है जिस महाविद्यालय में उनके चयन के विषय में खाली सीट उपलब्ध है। यानी कि दोस्तों आपको उस कॉलेज को सेलेक्ट करना होगा जिसमें आपका सीट उपलब्ध है, यानी कि सीट खाली है। तो दोस्तों उसी को इस वीडियो में हम आपको करके बताएंगे आपको कैसे करना होगा, कैसे आपको पता लगेगा कि कौन सा कॉलेज में कितना सीट खाली है, उसी को इस वीडियो में बताएंगे, ताकि जैसे ही वो अपडेट आए, यानी कि कॉलेज चेंज करने के लिए ऑप्शन आए, ताकि वहाँ से आप अपडेट कर लीजिएगा। वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। सुधार करने का डेट दोस्तों 7 दिसंबर तक रखी गई है, हो सकता है ये डेट आगे बढ़े, लेकिन अभी फिलहाल 7 दिसंबर तक है। तो दोस्तों आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा, तभी आपको सारी जानकारी मिलेगी। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि Purnea University का कोई छोटी से छोटे नोटिस या फिर बड़ा से बड़ा नोटिस जारी होता है दोस्तों आपको इस चैनल पर सबसे पहले मिलता है। सिंपली दोस्तों आपको गूगल या फिर क्रोम ओपन करना है और दोस्तों वहाँ पर आपको टाइप करना है Purnea University. Purnea University type करने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है और नीचे आना है, यहाँ पर ऑफिशियल साइट Purnea University का, इसी पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों जिसको ये स्टेप आता है वो आगे बढ़ सकते हैं। मैं वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है, मैं सबके लिए बना रहा हूँ। दोस्तों एडमिशन 2020 पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं फिर इस तरह का ऑप्शन खुलेगा, आपको सबसे लास्ट में आना है न्यू वाला सेक्शन पे। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं फिर आपको नीचे आना है, एडमिशन लॉगिन पे अभी नहीं जाना। मैं ये वीडियो आपके लास्ट में करके बताऊंगा। उससे पहले सीट्स अवेलेबिलिटी, यानी कि कौन सा कॉलेज में कौन सा सीट खाली है, इसके लिए दोस्तों आपको सीट्स अवेलेबिलिटी पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपको डिग्री चुनना होगा, सब्जेक्ट ग्रुप चुनना होगा और डिस्ट्रिक्ट चुनना होगा, ठीक है। तो मैं आपको करके बताता हूँ। सबसे पहले आप डिग्री चुन लीजिए, जो भी आप सब्जेक्ट में मतलब कि ऑनर्स का सब्जेक्ट लिए हैं। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर ले लेता हूँ दोस्तों, मैं यहाँ पर एक ले लेता हूँ, यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशन इकोनॉमिक्स का ले लेता हूँ, ठीक है, बीए इकोनॉमिक्स का ले लेता हूँ। उसके बाद सब्जेक्ट ग्रुप जो है इकोनॉमिक्स ही होगा। उसके बाद दोस्तों डिस्ट्रिक्ट मुझे देखना है पूर्णिया का। जैसे ही मैं पूर्णिया क्लिक किया, उसके बाद शो पे क्लिक किया। अब आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जो भी इस डिस्ट्रिक्ट में जो भी कॉलेज है उसी सभी कॉलेज का जो है सीट यहाँ पे बताएगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको अब सिंपली करना क्या है, जब आप कॉलेज चेंज करेंगे, ठीक है, जब आप कॉलेज चेंज करेंगे तो आपको ध्यान में ये रखना है कि उस कॉलेज को देना है जिस कॉलेज में उस सब्जेक्ट का सीट खाली है। जैसे कि मैं यहाँ पर इकोनॉमिक्स लिया हूँ, एग्जाम्पल के लिए लेता हूँ दोस्तों, आपका अगर इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है, अब आप इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट चुन लीजिए, डिस्ट्रिक्ट चुन लीजिए जिस डिस्ट्रिक्ट में आपको लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका सारा कॉलेज यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। टोटल सीट इतना था और खाली सीट इतना है। इससे क्या पता लगा दोस्तों कि मान लेते हैं आप लोग 5 कॉलेज लिए हैं, उसमें से एक एम एल आर कॉलेज भी है, एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, और वो कॉलेज अगर फुल हो गया है तो दोस्तों आपको क्या करना है, जब आप अपडेट करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। तो जब आप अपडेट करेंगे तो क्या कहता है दोस्तों, उस कॉलेज को वहाँ से हटा देंगे और इसमें से जो सी जो कॉलेज यहाँ पे खाली रहेगा उसी कॉलेज को आपको चुनना है। अब दोस्तों आप लोग बोलेंगे कि यहाँ सिंगल सीट है तो इसको कैसे चुने, तो दोस्तों आपको इसको भी चुन सकते हैं, जो भी कॉलेज का सीट खाली है, अगर जो फुल है उसको यहाँ से हटा देना। अभी आपको कैसे पता चलेगा, तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आप सभी कॉलेज, जितने भी कॉलेज यहाँ पर है, ये सारा कॉलेज यहाँ पर दिया हुआ है। इन कॉलेज में अगर आप लेते हैं, सेलेक्ट करते हैं तो आपका नाम आने का 100% चांस है। अगर इससे दूसरे कॉलेज में आप लेते हैं, जैसे कि जो कॉलेज में सीट खाली नहीं है उस कॉलेज को अगर लेते हैं तो दोस्तों वहाँ पर आपका नाम नहीं आएगा।
जी हाँ दोस्तों, आपको सिंपली करना क्या है, जैसे कि आप पांच कॉलेज सेलेक्ट किए हैं, मान लेते हैं ये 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 किए हैं, इसमें से एक फुल है पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया मान लेते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस कॉलेज को हटा देना है, उस कॉलेज को हटा करके ये गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बायसी इसको सेलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं दोस्तों ये ऊपर आ जाएगा और आपका जो है क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब आपको कैसे करना है इसी तरह से आपको पता करना है। फिर अगर आप चाहते हैं दूसरा सब्जेक्ट में सर्च अनदर पे क्लिक करके चाहते हैं कि मैं दूसरा, तो वो भी कर सकते हैं। सब्जेक्ट ग्रुप चुनना होगा, फिर डिस्ट्रिक्ट आपको जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो चुनना होगा, उससे आपको पता लग जाएगा कि कौन सा कॉलेज में कितना सीट खाली है, जिससे कि आप उसी जिस कॉलेज में ज़्यादा सीट खाली रहेगा उस कॉलेज को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और हंड्रेड परसेंट है कि उसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आपको करना कैसे है मैं उसी को इस वीडियो में बताऊँगा। सिंपली आपको फिर बैक आ जाना है दोस्तों, वहाँ से आपको टाइप करना है Purnea University. ठीक है, वीडियो थोड़ा लंबी बन सकती है दोस्तों, मैं आपको पूरा करके बताता हूँ। तो Purnea University टाइप करने के बाद फिर आपको वही ऑफिशियल एडमिशन लॉगिन वाला ऑप्शन पे जाना है। जैसे ही आप एडमिशन 2020 वाला ऑप्शन पे जाते हैं, वहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा एप्लीकेंट लॉगिन। ठीक है, इस पर लॉगिन करना होगा आपको, यहाँ पर यूजर नेम, पासवर्ड और जो भी कैप्चा है वो पुट करना होगा। मैं पहले कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यूजर नेम, पासवर्ड और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने कैप्चा यहाँ पर पुट कर दिया। अब आपको लॉगिन पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ आ जाएगा। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं home view application, view merit selection help. तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं व्यू एप्लीकेशन, सबसे पहले मैं दोस्तों आपको यहाँ पर व्यू मेरिट सिलेक्शन पे क्लिक करके बताता हूँ। जैसा कि दोस्तों मैं व्यू मेरिट सिलेक्शन पे क्लिक किया, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर किसी भी कॉलेज में सेलेक्ट नहीं है। ठीक है, किसी भी कॉलेज में सेलेक्ट नहीं है। तो दोस्तों हम लोगों ने वहाँ पर देखा हिस्ट्री सब्जेक्ट ऑनर्स में चुना था और दोस्तों वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया था, लेकिन उसमें मात्र एक सीट था। तो दोस्तों हो सकता है पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया में यहाँ से हटा दूँ। ठीक है, पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया को यहाँ से हटा करके उसके बाद इसके जगह जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है जिस कॉलेज में, उसी कॉलेज को यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा। अब वो दोस्तों आपको कैसे करना है, तो दोस्तों क्योंकि आप जानते हैं कि वेबसाइट पर अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी तक वेबसाइट पर नहीं आया है ऑप्शन। दोस्तों आप सबसे पहले तो स्क्रीन पर देखें, इस तरह का अपडेट यूजी मार्क्स वाला ऑप्शन आएगा। ठीक है, वो ऑप्शन यहाँ पर आएगा, उसी ऑप्शन पर आप जब क्लिक करेंगे तभी आपका कॉलेज या फिर मार्क्स जो भी अपडेट करना होगा सारा चीज़ अपडेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी तक वो ऑप्शन नहीं आया है, जिस कारण अभी तक आप लोग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। जैसे ही ये ऑप्शन आएगा, जैसे ही दोस्तों ये ऑप्शन आएगा मैं उसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा तुरंत आप लोगों के लिए। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, कोई भी छोटी से छोटी नोटिस या फिर बड़ा से बड़ा नोटिस जारी होता है दोस्तों, आपका सारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन होगा। आपको कुछ नहीं करने की जरूरत है, आप सिर्फ सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही कोई भी अपडेट आएगा आपको इस चैनल पर मिल जाएगा।